जय हिंद एवरीवन, स्वागत है आपका Vnation111 के एक नए एपिसोड में, जहां आपके लिए लेकर के आते हैं इंडियन डिफेंस की प्रमुख अपडेट्स को। सबसे पहले तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। और आज के अपनी अपडेट की शुरुआत करेंगे Philippines को लेकर के आई एक बड़ी अपडेट से। जैसा कि हम सब जानते हैं कि Philippines भारत के अलग अलग डिफेंस सेक्टर सिस्टम्स में अपनी नज़रें बनाए हुए हैं, फिर चाहे वो ब्रह्मोस सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल की खरीद हो या फिर भारत के एयरक्राफ्ट। अब एक रिपोर्ट सामने निकल के आ रही है जहां पर यह कहा जा रहा है कि Philippines भारत से Dhruv Helicopters की खरीद कर सकता है, क्योंकि उनकी नज़र जो भारत के Dhruv Helicopters हैं उन पर टिकी हुई है। और ये बातें तब सामने आई जब Indian Navy के ऑफिशियल्स ने मनीला में हाल ही में विजिट किया था और Philippines के जो क्रू हैं उन्होंने जो Dhruv Helicopters है उसको लेकर के जानकारियाँ प्राप्त करी हैं। इससे पहले रिपोर्ट में यह भी कहा गया था कि Philippines तेजस के जो नेवल स्ट्राइक वेरिएंट है इसको लेकर के भी इंटरेस्टेड है। हालांकि ये कंपटीशन इतना आसान नहीं होने वाला, तेजस को बहुत सारे कॉम्पिटिटर्स का सामना करना पड़ेगा और उसके बाद Philippines ये डिसाइड करेगा कि उसे कौन सा एयरक्राफ्ट सेलेक्ट करना है। हमारी अगली बड़ी अपडेट Super Sukhoi प्रोग्राम को लेकर के है। CASDIC यानी combat aircraft system development and integration centre के द्वारा एक एक्सप्रेशन ऑफ इंटरेस्ट इशू किया गया है, जहां पर वो Sukhoi 30 MKI upgrade program के लिए जो indigenous Electronic Warfare Suite है इसके लिए एक डेवलपमेंट कम प्रोडक्शन पार्टनर की तलाश में है। और जब ये तलाश पूरी हो जाएगी तो इस प्रोग्राम को काफ़ी एग्रेसिव वे में आगे बढ़ाया जाएगा। आपको बताते चलें कि डीएनडी फेज के लिए जो टाइमलाइन है वो तकरीबन 32 महीनों की रखी गई है। इसमें मैन्युफैक्चरिंग को कंप्लीट करना होगा और जो प्रोविजनल अप्रूवल है सभी Electronic Warfare सिस्टम के कॉन्स्टिट्यूएंट के ये कंप्लीट करने होंगे। टेस्टिंग और जो लैब लेवल पे एक्सेप्टेंस है ये कंप्लीट करना पड़ेगा, इंटीग्रेशन कंप्लीट करना पड़ेगा और एयरक्राफ्ट में इंटीग्रेशन कंप्लीट करना पड़ेगा। इसके अलावा जो फ्लाइट इवैल्यूएशन है इसको सक्सेसफुली कंप्लीट करना होगा और भी दूसरे जो टेक्निकल चीज़ें हैं इनको पूरे करने की बात की गई है। इसके अलावा कहा यह भी जा रहा है कि CASDIC के द्वारा ये डेवलपमेंट फास्ट ट्रैक करने के पीछे का वजह यह है कि Sukhoi 30 MKI को शीघ्र अतिशीघ्र जो अपग्रेड है वो मिलते रहे, ताकि एक चरणबद्ध तरीके से इन एयरक्राफ्ट की जो अपग्रेड प्रक्रिया है इसको हम शुरू कर सकें। क्योंकि आपको बताते चलें कि ये एक फेज्ड मैनर में होने वाला अपग्रेड है, जहां पर Sukhoi 30 MKI को अलग अलग प्रकार के वेपन और सिस्टम से इंटीग्रेट किया जाना है और Electronic Warfare Suite उनमें से ही एक सबसे महत्वपूर्ण चीज़ है। इसके अलावा Sukhoi 30 MKI को रेडार अपग्रेड भी मिलेगा, जहां पर इसे उत्तम एसा रेडार से इक्विप किया जाएगा और इसके कॉकपिट को भी मॉडर्नाइज किया जाना है। कुछ रिपोर्ट्स ये कहती हैं कि इसमें जो एडवांस मल्टीफंक्शनल डिस्प्लेज हैं वो देखने को मिलेंगी और कहा तो ये भी जा रहा है कि इसमें एक नया इंफ्रारेड सर्च एंड ट्रैक सिस्टम भी इंटीग्रेट किया जाएगा। हालांकि इनिशियली तकरीबन चौरासी की संख्या में जो Sukhoi 30 MKI है इनको अपग्रेड किया जाएगा और इनमें हमें Indian मेड वेपन सिस्टम भी देखने को मिलेंगे और बाद में बाकी के जो एयरक्राफ्ट है वो अपग्रेड किए जाएंगे। ये एयरक्राफ्ट 2040 से 45 तक भारतीय वायुसेना की सर्विस में अपनी सेवा देंगे और उसके बाद इनको सेवानिवृत्त। हमारी अगली बड़ी update high speed pseudo satellite को लेकर के आ रही है।
दोस्तों, जैसे कि हम सब जानते हैं कि हाल ही में CSIR-NAL से हमें एक बड़ी रिपोर्ट देखने को मिली थी, जब उन्होंने High Altitude Pseudo-Satellite की पहले उड़ान के बारे में बात की थी, लेकिन उसके बाद एक के बाद एक जो नई अपडेट्स हैं वो हमें सुनने को मिल रही है। और इसी बीच अगली बड़ी अपडेट आ रही है बेंगलुरु स्थित एक टेक स्टार्टअप जिसका नाम गैलेक्साई है, इनके द्वारा, जहां पर इन्होंने एक बड़े माइलस्टोन को प्राप्त किया है। इन्होंने High Altitude Pseudo-Satellite platform में अपने Synthetic Aperture Radar technology को टेस्ट किया है और ये जो ट्रायल है ये पूरी तरीके से सक्सेसफुल रहे हैं। और इस बड़ी अचीवमेंट के बाद गैलेक्साई उन चुनिंदा कंपनियों में से एक है, या यूँ कह लें High Altitude Pseudo-Satellite platform में SAR payload को टेस्ट करने वाली पहली कंपनी बन चुकी है। आपको बताते चलें कि जो High Altitude Pseudo-Satellite platform है ये बेसिकली लॉन्ग एंड्योरेंस ड्रोन होते हैं जो कि स्ट्रेटोस्फीयर में ऑपरेट करते हैं और इनकी जो रीच है वो अलग-अलग प्रोग्राम में अलग-अलग प्रकार से हो सकती है। यानी कि इनके एप्लीकेशंस की अगर हम बात करें तो इनका जो एप्लीकेशन है वो अलग हो सकता है। ये सर्वेलेंस मिशन में इस्तेमाल किए जा सकते हैं, सर्वेलेंस के बाद डिजास्टर रिस्पॉन्स में इनका इस्तेमाल हो सकता है और कम्युनिकेशन रिले में भी इनका इस्तेमाल किया जा सकता है। अब अगर हम Synthetic Aperture Radar technology की बात करें तो ये अर्थ ऑब्जर्वेशन में एक क्रूशियल रोल प्ले करती है और इसके सहायता से जो हाई रेजोल्यूशन इमेजेस हैं इनको प्राप्त किया जा सकता है, जिनका इस्तेमाल अलग-अलग प्रकार के मिशन में हो सकता है। तो यहाँ पर भारत के जो indigenous स्टार्टअप्स हैं वो इस क्षेत्र में काफ़ी बड़ा काम कर रहे हैं। हमारी अगली बड़ी update Indian multirole helicopter programme को लेकर के आ रही है। दोस्तों, जब से Indian multirole helicopter programme के बारे में पब्लिक में जानकारियां सामने आई हैं, उसके बाद से जो उत्सुकता है वो भी चरम पर है और इस समय सब लोग इस प्रोग्राम को लगातार इस पर नजरें बनाए हुए हैं और इसके सामने आने का इंतजार कर रहे हैं। लेकिन इसी बीच एक चौंकाने वाली रिपोर्ट सामने आई है Hindustan Aeronautics Ltd से, जहां पर बताया जा रहा है कि Hindustan Aeronautics Ltd अब Indian मल्टीरोल हेलीकॉप्टर, जो कि तेरह टन वजनी हेलीकॉप्टर होगा, इसके निर्माण के लिए अपने इंटरनल फंड्स का इस्तेमाल करेगी और इसके लिए बाकायदा Hindustan Aeronautics Ltd के द्वारा छह हज़ार करोड़ रुपए की जो राशि है ये इन्वेस्ट की जाएगी। ये हेलीकॉप्टर बेसिकली तेरह टन वजनी होंगे, जो कि रशियन मी सेवेंटीन हेलीकॉप्टर्स को सेवानिवृत्त करेंगे या उनको रिप्लेस करेंगे। यहाँ पर आपको दो अलग-अलग वेरिएंट देखने को मिलेंगे। पहला होगा एक एयरफोर्स और आर्मी वेरिएंट, जो कि लगभग सेम स्पेसिफिकेशन के साथ में आएंगे, और एक अलग वेरिएंट विकसित किया जाएगा जो कि इसका नेवल वेरिएंट होगा और इसमें हमें कुछ बड़े बदलाव देखने को मिलेंगे और ये इस प्रकार से विकसित किए जाएंगे कि भारतीय नौसेना की जरूरतों को पूरा कर सकें। तकरीबन चार सौ की संख्या में ये जो हेलीकॉप्टर्स हैं ये खरीदे जाने हैं। पहले Hindustan Aeronautics Ltd ये इंतजार कर रही थी कि शायद गवर्नमेंट ऑफ इंडिया से जो फंड क्लियरेंस है ये जल्दी मिल जाए, लेकिन क्योंकि अब उन्हें डिले की संभावना लग रही है, इसके चलते उन्होंने अब इंटरनल फंड्स का इस्तेमाल करने का फैसला किया है और इस प्रोग्राम को अब वो इंटरनल फंड्स की सहायता से आगे बढ़ाएंगे। आपको बताते चलें कि पहले ये माना जा रहा था कि इन हेलीकॉप्टर्स का इस्तेमाल सिर्फ हमें जो रेस्क्यू मिशन है या ट्रांसपोर्टेशन है उसमें होता दिखाई पड़ेगा, लेकिन आपको याद होगा हमने डिफेंस न्यूज़ की एक वीडियो में आपसे बताया था कि कुछ सीजीआई इमेजेस सामने आई थी, कुछ कंप्यूटर इमेजेस सामने आई थी, जहां पर इसके वेपनाइज वेरिएंट को भी हम सब देख सकते थे।
और इसमें हमें एंटी टैंक गाइडेड मिसाइल्स और गन्स देखने को मिली थी, जिसका सीधा मतलब ये है कि आने वाले भविष्य में जो I M R H का वेपनाइज वेरिएंट है या आर्म वेरिएंट है, यह भी हमें देखने को मिल सकता है, जो कि अटैक रोल में भी इस्तेमाल किया जा सकेगा। अब हम बात कर लेते हैं Hindustan Aeronautics Ltd के एयरक्राफ्ट development program के बारे में। यहाँ पर हम फाइटर जेट्स की बात नहीं करेंगे, बल्कि हम यहाँ पर बात करेंगे ट्रेनर एयरक्राफ्ट्स के बारे में। आप सबको पता है कि इस समय भारतीय वायुसेना में अलग-अलग प्रकार के जो ट्रेनर एयरक्राफ्ट्स हैं, इनकी ज़रूरत है। फिर चाहे वो बेसिक ट्रेनर एयरक्राफ्ट हो जैसे कि HTT-40 या फिर इंटरमीडिएट ट्रेनर हो जैसे कि HJT-36 या फिर हमारे लीडिंग फाइटर ट्रेनर हो यानी HLFT-42। अब यहाँ पर एक अच्छी खुशखबरी सामने आई है HTT-40 को लेकर के, जहाँ पर मीडिया रिपोर्ट्स में कहा जा रहा है कि Hindustan Aeronautics Ltd के द्वारा जो HTT-40 aircraft है, इनकी डिलीवरी क्रमशः 2025 सितंबर से शुरू कर दी जाएगी और ये भारतीय वायुसेना को एक नियमित अंतराल में मिलते रहेंगे। और उसके बाद Hindustan Aeronautics Ltd का फोकस होगा इंटरमीडिएट जेट ट्रेनर को क्लियरेंस दिलाना और एक बड़े ऑर्डर की उम्मीद करना। जी हाँ, एक बड़े ऑर्डर की उम्मीद जिसमें 70 से 80 जो इंटरमीडिएट जेट ट्रेनर हैं, जिसमें HJT-36 का नाम सबसे पहले आ रहा है, इनको ऑर्डर मिल सकता है। इसके अलावा Hindustan Aeronautics Ltd अब अपने इंटरनल फंड्स का इस्तेमाल करके जो HLFT-42 program है, जिसको हम मारुत 2.0 के नाम से जानते हैं, इनको भी आगे बढ़ा सकती है, क्योंकि उन्हें इस चीज़ की उम्मीद है कि आने वाले भविष्य में इनके एक बड़े ऑर्डर HAL को मिलेंगे, क्योंकि ये वो एयरक्राफ्ट होंगे ना सिर्फ ट्रेनिंग रोल में इस्तेमाल किए जा सकेंगे, बल्कि ये as a multi role fighter aircraft भी Indian एयरफोर्स को सर्व करेंगे। तो कुल मिलाकर के आने वाले भविष्य में कुछ हमें बड़ी अपडेट्स इसमें देखने को मिलेंगी। तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ और अपडेट्स के साथ। आशा करते हैं ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करिए, नए चैनल को सब्सक्राइब करिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।